हेलो दोस्तों आपका स्वागता है हमारे चैनल आईरुवेधिक मेडिशियन टिप्स में तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हल्दी का दूद फिने के फायदे दोस्तों दूद फिना फायदेमंद होता है दूद में विटामिन एक और बी बारे थाइमीन और लिकोटिनिक एसिड मिनरल जैसे केल्सियम फास्पोर्स सोडियम और पोटेशियम पाई जाते हैं जो हड्यों के लिए बहुत फायदेमंद है और इससे हमें ताकत मिलती है यह श्रीर की रोग परतिरोदक समता को बढ़ाता है और मजबूत करता है अगर इसमें हल्दी मिला ली जाए तो यह और भी गुणकारी हो जाता है इसी कारण ज्यादतर लोग ठंड के दिनों में हल्दी वाला दूद पीते हैं दोस्तों हल्दी और दूद दोनों ही गुणकारी है लेकिन अगर इन्हें एक साथ मिला कर लिया जाए तो इनके फाइदे दोगुने हो जाते है हल्दी वाला दूद पीने से कई बिमाजी से बचा भी चाच सकता है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि रोज हल्दी वाला दूद पीने से परियप्त मात्रा में केल्चियम मिलती है इस केल्चियम से हड़ियां स्वस्थ और मजबूत होती है हल्दी वाला दूद मरीजों के लि और मास पेशियों लचिला बड़ दर्द को कम करने में मददकार है आयुरुएद में हल्दी वाले दूद का इस्तेमाल सोधन क्रिया में किया जाता है या खून में तोक्सिक दूर करता है और लिवर्स को साप करता है पेट से जुरी समेशा में राहत देता है और हल्दी वाला दूद इसमें बहुत ही मददगार है दोस्तों सोध की माने तो हल्दी में मौदूद तत्वा कैंसर की कोशिकाउंट से डी एने के होने वाले नुक्सान को रोकते हैं हल्दी वाला दूद पीने से कान के दर्द में राहत मिलती है ऐसा दूद पीने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है जिससे दर्द में तेजी से आराम मिलता है दोस्तों हल्देवाला दूद कब पीना चाहिए दूद पीने का सही समय क्या है इस बात को लेकर हर किसी के मन में दूइदा रहती है कई लोग सोचते हैं कि दूद नास्टे के साथ पीना अच्छा माना जाता है जबकि ज़्यादर तो लोग इसे रात में पीना सही ठैराती है हलांकि अगर दूद का सेवन दिन में किया जाए तो यह दिन पर शरीर को उर्जा देता है वो रात में पिया जाए तो यह दिमाग को सांथ करके अच्छी नींद लाने में विच्छाए जबकि आईरुवेद की माने तो रात में दूद पीने सबसे उतन समय होता है दोस्तों रात को दूद पीना सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इससे सरीर की दिन पर की थगान मिटती है और नींद अच्छी आती है दूद में टिप टॉफन नामक्त एमिनो एसिड की मदूदकी से नींद की हार्मोन इस तरको बढ़ाने में मदद मिलती है इसी कान से रात को दूद पीने से अच्छी नींद आती है वहीं इसमें हल्दी मिला कर पीने से सरीर की रोपती रोधरा दक समता पड़ती है दूद केलसियम का अच्छा इस्टोध है जो हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है गूत में प्रोटीन होता है जो कि मास पेशों के विकास के लिए लापदाईश है तो धन्यवाद दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद